दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे 1990 में रिलीज हुई action crime drama movie Azaad Desh Ke Gulam का, जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं rekha, rishi kapoor, jackie shroff, प्राण, Prem Chopra, आशालता वाबगांवकर, राकेश बेदी, मंगल ढिलन, महावीर शाह और टीकू टलसानिया। इसके अलावा इस फिल्म को डायरेक्ट किया है एस ए चंद्रशेखर ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं सुरेश भगत। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुआत होती है एक लॉ कॉलेज से, जहां भारती यानी rekha वकालत की पढ़ाई कर रही है और भारती अपने कॉलेज के स्टूडेंट विजय श्रीवास्तव यानी rishi kapoor को चाहती है, क्योंकि विजय बाकी वकीलों की तरह बिल्कुल नहीं है, बल्कि वो ये मानता है कि वकालत सच्चाई का पेशा है और भारती उसकी इन बातों से काफ़ी इम्प्रेस है। और भारती एक अमीर परिवार से ताल्लुक़ रखती है, जहां उसके पिता अशोक भंडारी यानी प्राण एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। मगर कहानी अपना असर रुख तब लेती है जब कॉलेज का एक बदमाश लड़का विक्की यानी महावीर शाह भारती को बेइज्जत करता है और कहता है कि उसके पिता एक मुजरिम हैं और वो स्मगलिंग का धंधा करते हैं। और फिर भारती ये बात अपने पिता से पूछती है तो वो इस बात को झूठ करार दे के इनकार कर देते हैं। मगर फिर कहानी में ट्विस्ट आता है जब उसके पिता बिजनेस मीटिंग का बोल के इंडिया से बाहर जाने का कहते हैं। मगर इत्तेफाक से भारती जो विजय के साथ गोवा आई हुई है तो वो अपने पिता को गोवा में ही मिनिस्टर नारायण दास यानी Prem Chopra के साथ बच्चों की डीलिंग करते हुए देख लेती है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स और शॉकिंग एलिमेंट्स के साथ फास्ट पेस अंदाज में आगे बढ़ती है, जहां कहानी के बहुत से दूसरे पहलू और किरदार हमें देखने को मिलते हैं और ये सब जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। अब बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन के बारे में तो नो डाउट एस ए चंद्रशेखर ने अपनी डायरेक्शन से हमें टोटली इम्प्रेस कर दिया है और जिस तरह से उन्होंने इस स्टोरी को प्रेजेंट किया है वो वाकई में काबिल तारीफ़ है। और फिल्म का स्क्रीन प्ले भी काफ़ी यूनिक अंदाज में लिखा गया है, जहां फिल्म का फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ टोटली एक दूसरे से अलग हैं और यही चीज़ इस फिल्म को ख़ास बनाती है। फिल्म का फर्स्ट हाफ एक प्रॉपर ड्रामेटिक एक्सपीरियंस देता है और सेकंड हाफ थ्रिलिंग एलिमेंट्स और ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ लिखा गया है और इन पॉइंट्स की वजह से ये फिल्म आपको edge of the seat experience देती है। और बात करें डायलॉग्स की तो इस फिल्म में हमें सच्चाई और इंसाफ पे लिखे गए काफ़ी शानदार डायलॉग्स सुनने को मिलते हैं, जो इस फिल्म के लेवल को और भी हाई कर देते हैं। इसके अलावा फिल्म में हमें थोड़े बहुत एक्शन सीन्स भी देखने को मिलते हैं जो काफ़ी अच्छे से एग्जीक्यूट किए गए हैं। और बात करें म्यूज़िक की तो फिल्म का म्यूज़िक भी काफ़ी अच्छा है और इस फिल्म के तकरीबन सारे गाने ही काफ़ी एंटरटेनिंग हैं।
अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो rekha बॉलीवुड इंडस्ट्री की उन काबिल एक्ट्रेसेस में से एक हैं, जिनमें अकेले ही पूरी फिल्म चलाने की सलाहियत है और इस फिल्म में भी वही लीड करती नज़र आ रही हैं और उनकी स्क्रीन प्रेजेंस वाकई में लाजवाब है और इस फिल्म में उनकी परफॉर्मेंस बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी रही। इसके अलावा jackie shroff सेकंड हाफ में फिल्म का हिस्सा बनते हैं और उन्होंने भी हमेशा की तरह इम्प्रेसिव काम किया है। और बात करें rishi kapoor की तो rishi kapoor ने भी डिसेंट परफॉर्मेंस दी और अपना रोल बहुत ही शानदार तरीके से निभाया है। इसके अलावा प्राण की परफॉर्मेंस इस बार भी रिमार्केबल रही और उनके इंटेंस फेस एक्सप्रेशंस तो वाकई में देखने लायक हैं और फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपने अपने रोल्स में ठीक ठाक परफॉर्मेंस दी है। ओवरऑल देखा जाए तो azaad desh ke gulam एक वेल स्क्रिप्टेड और well directed must watch movie है, जिसमें अच्छी कहानी के साथ साथ आपको दमदार डायलॉग्स और कमाल की एक्टिंग परफॉर्मेंसेस भी देखने को मिलेंगी। और इस मूवी को rekha के कैरियर की one of the best movie कहना भी गलत नहीं होगा। तो दोस्तों, azaad desh ke gulam मूवी मैं आप सबको हाईली रिकमेंड करूंगा। आप सब भी इस मास्टरपीस मूवी को ज़रूर देखिएगा।